TV industry में कुछ चेहरे ऐसे होते हैं जो कि सदाबहार कहे जाते हैं। जी हाँ दोस्तों, उन्हीं चेहरों में से एक हैं Rubina dilaik। जी हाँ दोस्तों, Rubina dilaik ने इंडस्ट्री पर काफ़ी सालों से राज किया था, पर उन्हें असली पहचान मिली थी 2008 में आए शो Choti Bahu से, जिनमें उन्होंने राधिका के किरदार निभाया था, जिसके बाद Rubina dilaik ने घर घर में अपनी एक अलग ही पहचान बनाई थी। Genie Aur Juju के साथ साथ पुनर्विवाह एक नई उम्मीद में भी उन्होंने अपने अभिनय का लोहा मनवा कर घर घर में एक अलग ही पहचान बनाई थी। दोस्तों, शक्ति अस्तित्व के एहसास से भी राधिका यानी कि Rubina dilaik को खूब प्यार मिला था और इस वक्त Bigg Boss सीजन 14 की ट्रॉफी भी अपने नाम कर चुकी हैं Rubina. दोस्तों बता दें कि Rubina बहुत ही जल्द एक नई फिल्म में नजर आने वाली थी, जिसकी वजह से वो काफ़ी ज़ोरों शोरों से शूट भी कर रही हैं। दोस्तों आपको बता दें कि Rubina dilaik के बारे में वैसे तो कई सारी अफवाहें भी निकलकर सामने आती हैं। उन्हीं में से एक अफवाह निकलकर सामने आई है कि Rubina dilaik का उनके पति के साथ लड़ाई हुआ था, जिसका एक वीडियो SOCIAL MEDIA पर वायरल हो गया था। जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो में Rubina अपने पति से दूर जाने की बात कह रही थी और बता दें इस वीडियो में Rubina अपने आप को ख़त्म करने की भी बात कह रही थी। वो काफ़ी ज़्यादा रो रही थी। हालांकि ये रील था, एक्टिंग थी या फिर रियल लाइफ था, इसके बारे में किसी ने आज तक कोई अंदेशा नहीं दिखाया है और ना ही इसके बारे में कोई भी टिप्पणी आज तक Rubina dilaik ने की है। दोस्तों जैसे ही ये वीडियो SOCIAL MEDIA पर वायरल हुई, लोगों ने ये अफवाहें उड़ानी शुरू कर दी कि Rubina dilaik अब इस दुनिया में नहीं रही। जी हाँ दोस्तों, फिलहाल आपको बता दें कि Rubina अपनी नई मूवी की शूट कर रही हैं। Rubina dilaik के बारे में आई इस अफवाह के बारे में Rubina ने तो नहीं, पर उनकी बहन ने ज़रूर टिप्पणी की है। दोस्तों Rubina dilaik बहुत ही जल्द हमें एक नई फिल्म में नजर आने वाली हैं, जिसकी तैयारी वो काफ़ी ज़ोरों शोरों से कर रही हैं। दोस्तों अगर आप भी Rubina dilaik को Choti Bahu की राधिका के नाम से जानते हैं तो कमेंट में अपनी राय शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। इस वीडियो के माध्यम से जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन मैंने आपको दी है वो हमें SOCIAL MEDIA के माध्यम से प्राप्त हुई है। इस बात में कितनी सच्चाई है इसका पुष्टिकरण हमारा चैनल नहीं करता है और ना ही किसी भी तरीके की अफवाहों को फैलाना हमारे चैनल का उद्देश्य है। आपका कीमती समय देने के लिए हमें धन्यवाद।